नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। रुख करते हैं एक नई Notification अपडेट की तरफ। ये Notification अपडेट आई है दोस्तों Eastern Railway की तरफ से। आप इसके ऑफिशियल website पे हैं, जहां से आप इसके बारे में सारी जानकारी भी अप टू डेट ले सकते हैं। आप सभी को बता दें दोस्तों कि यहाँ पे करीब तीन हज़ार तीन सौ छियासठ पदों का अप्रेंटिसशिप का Notification जारी किया गया है। अगर आप एनसीवीटी या एससीवीटी के तहत अपना सर्टिफिकेशन कर रखे हैं then you can apply for the post. और ये चूंकि देखिए रेलवे की रिक्रूटमेंट है, रेलवे की अप्रेंटिसशिप है, तो आपको करना चाहिए। और ख़ासकर अगर ये हावड़ा से संबंधित है, यानी कि आपके जी हाँ वेस्ट बंगाल से संबंधित, तो आपको खासकर जरूर करना चाहिए। अप्रेंटिसशिप एक परमानेंट जॉब नहीं होती है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ अपने वीडियोज़ में। अप्रेंटिसशिप के लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है खुद को नेट्स के ऑफिशियल पोर्टल पे, लेकिन अप्रेंटिसशिप एक कॉन्ट्रेक्चुअल ट्रेनिंग पीरियड है दोस्तों, जहाँ पे आपको ट्रेनिंग दी जाती है अप्रेंटिसशिप की। ये ट्रेनिंग जो है आपके जॉब में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो इस बार जो है बहुत बड़ी संख्या में इसकी वैकेंसी निकाली गई है, जॉब अपडेट की गई है। तो इसको मैं वैकेंसी ही कहूँगा, क्योंकि जब तक आप इसके में एज ए ट्रेनी जॉब करते हैं तो आपको स्टाइपन यानी कि सैलरी भी मिलती है। तो ये एक साल का ट्रेनिंग पीरियड होता है और ये एक्सटेंड भी किया जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये Eastern Railway की तरफ से अपडेट किया गया है। आवेदन जो है आपका जो चयन प्रक्रिया है, मैं आपको थोड़ा पहले क्लियर कर देना चाहता हूं कि जो आपका चयन प्रक्रिया होगा, इस चयन प्रक्रिया में आपको कोई एग्जाम नहीं देना है, सीधी नियुक्ति है आपके मेरिट बेस पे। अब बात करेंगे दोस्तों कि यहाँ पे आवेदन कैसे कर, करना है। तो इसके लिए सबसे पहले तो इसका जो है Notification हम डाउनलोड कर लेते हैं और फिर आपको ये दिखलाते हैं दोस्तों यहाँ से। तो दोस्तों हमने इस Notification को यहाँ पे डाउनलोड कर रखा है आपके लिए। और एक चीज़ मैं आपको थोड़ा क्लियर पहले कर देना चाहता हूँ दोस्तों कि देखिए दसवीं पास हैं अगर आप और साथ में आपने आईटीआई कर रखा है, then you go for apply for post, ठीक है। अठारह से लेकर चौबीस साल तक का एज क्राइटेरिया है। जो भी छात्र इधर, अ, वीडियो देख रहे हैं उनको शेयर कर दें, जो भी चौबीस साल तक के एज क्राइटेरिया में हैं छात्र। और Eastern Railway Aprentiship की रिक्रूटमेंट है दो हज़ार इक्कीस की। दोस्तों Eastern Railway Aprentiship vacancy है, इसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। जी हाँ, अब मैं आपको यहाँ से थोड़ा सा क्लियर कर देना चाहता हूँ दोस्तों, चूँकि देखिए यहाँ पे शेड्यूल जो किया गया है डेट को लेकर, तो एक अक्टूबर से यानी कि आज से इसके लिए आप आवेदन करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे चेक कर लीजिएगा, चार अक्टूबर तक ओपनिंग कर दिया जाएगा इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने का। दोस्तों आपको बता दें कि क्लोजिंग डेट जो है वो तीन नवंबर तक का है, यानी कि तीन नवंबर तक आप इस फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं। अठारह नवंबर है दोस्तों यहाँ पे सेलेक्टेड कैंडिडेट का लिस्ट डिस्प्ले किया जाएगा, तो जो भी छात्र यहाँ पे सेलेक्टेड होंगे उनका लिस्ट यहाँ पे डिस्प्ले कर दिया जाएगा। अब online application are invited from the eligible candidate who are Indian national for the engagement training act nineteen sixty one के तहत आपने अगर अपना एनसीवीटी या एससीवीटी का कोर्स कर रखा है तो आप इधर आमंत्रण है, यहाँ पे बिल्कुल आइए और आवेदन कीजिए। देखिए यहाँ पे जो ट्रेड्स हैं वो किस किस ट्रेड में कितने स्लॉट में कितनी अपडेट दी गई है, यूनिट वाइज यहाँ पे कम्युनिटी वाइज ब्रेकअप स्लॉट दिया गया है, आप देख सकते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों हावड़ा डिवीज़न की, तो हावड़ा डिवीज़न में हम बात कर लेंगे टोटल दो सौ इक्यासी छात्रों की यहाँ पे रिक्रूटमेंट है, जिसमें कि general category, SC category, ST category और साथ में ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी को लेकर भी अपडेट दिए गए हैं। वेल्डर को लेकर यहाँ पे अगर देखें तो इकसठ पद हैं, फीटर को लेकर दो सौ इक्यासी टोटल पोस्ट हैं। वहीं मैकेनिक्स को लेकर यहाँ पे दोस्तों नौ पद है, यहाँ पे आप थोड़ा सा जूम इन करके सारी चीज़ें देख सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों हम बात कर लें यहाँ पे mechanics in diesel, mechanics in MB में सत्रह और उन्नीस पो, नौ पोस्ट हैं। कारपेंटर के नौ पोस्ट हैं, पेंटर के नौ पोस्ट हैं, लाइनमैन जनरल के नौ पोस्ट हैं और वायरमैन के भी नौ पोस्ट हैं। Refrigerator and the AC machine को लेकर भी सत्रह पोस्ट हैं, इलेक्ट्रिशियन को लेकर दो सौ बीस पदों की यहाँ पे बात की गई है। वहीं हम बात करें मैकेनिक्स, मैकेनिक मैकेनिक्स की तो टूल मिन्स में तो यहाँ पे आपको टोटल नौ पदों की वैकेंसी है। तो टोटल इस सेक्शन में जो कि हावड़ा सेक्शन है हमारा, इस सेक्शन में दोस्तों देखिए मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, टोटल छः सौ उनसठ वैकेंसी है जो कि यहाँ पे अप्रेंटिसशिप की अपडेट दी गई है। दोस्तों अगले वैकेंसी की तरफ चलते हैं, यह है सियालदा डिवीज़न के लिए। तो यहाँ पे टोटल ग्यारह सौ तेईस का अपडेट दिया गया है। तो हावड़ा, सियालदा इन सभी सेक्टर्स में जितने भी अप्रेंटिसशिप की अभी अपडेट निकाली जा रही है तो आप आवेदन ज़रूर करेंगे, क्योंकि यहाँ से जॉब लगने के चांसेस भी आपके बढ़ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, ध्यान रखिएगा इन सभी आपके सिनारियों में, इन सभी ट्रेड में आपकी ये टोटल रिक्रूटमेंट अपडेट दी गई है दोस्तों। अब आपको यहाँ पे जहाँ पेज कोटे के जो छात्र हैं वो भी अपना वैकेंसी अपडेट देख सकते हैं और ये कम्युनिकल ब्रेकअप अपडेट है दिया गया जो कि कैटेगरी वाइज यहाँ पे दिया गया है। Okay, fitter, wireman, mechanics refrigerator, AC, lineman, welder और फिटर जैसे और वेल्डर जैसे ट्रेड्स में ये रिक्रूटमेंट अपडेट दी गई है। टोटल आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, मैं आपको ये पूरा Notification अपडेट कर दूंगा आपको अपने टेलीग्राम पे। ओके, आसनसोल डिवीज़न में टोटल अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे तो एक सौ सड़सठ वैकेंसीज के अपडेट दिए गए हैं इन स्लॉट्स की। माल मालदा में अगर बात करें दोस्तों तो टोटल तैंतालीस स्लॉट्स दिए गए हैं। जी हाँ, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं इन सभी सेक्टर्स में। दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ पे कंचनपाड़ा जो कि एक जगह है यहाँ पे दोस्तों, वहाँ पे वर्कशॉप है और इन वर्कशॉप में एक सौ नब्बे टोटल वैकेंसी अपडेट दी गई है इन सभी ट्रेड में। मैंने आपको बोला कि एनसीवीटी और एससीवीटी के छात्र या जो भी हैं यहाँ पे वो भी आवेदन करेंगे, ठीक है। यहाँ पे स्टेट लेवल वाले और नेशनल लेवल वाले जिन्होंने आईटीआई कर रखा है, आपके पास सर्टिफिकेशन होना चाहिए बस। लीलुआ वर्कशॉप भी है यहाँ पे, हावड़ा में ही है, हावड़ा से आगे वाले जंक्शन पे है, ये ध्यान रखेंगे।
पचासी पोस्ट का यहाँ पे वैकेंसी अपडेट दिया गया है जनरल कैटेगरी में। और टोटल अगर हम बात कर ले दोस्तों यहाँ पे तो टोटल 204 वैकेंसीज का अपडेट मेंशन किया गया है। ठीक है, यहाँ पे machinist, fitter, turner, welder, painter, general in electrician, wireman और रेफ्रिजरेटर एयर कंडीशन को लेकर भी अपडेट दिए गए हैं। आप यहाँ पे कैटेगरी वाइज सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं दोस्तों। अगला अपडेट है दोस्तों यहाँ पे जमालपुर वर्कशॉप से, जहाँ पे टोटल वैकेंसी की बात करें तो 678 है और fitter, welder, machinist, turner, electrician, diesel machinist के लिए ये पदों की संख्या यहाँ पे बताई गई है। ओके दोस्तों, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है। ये टोटल मिला के जो है आपको तैंतीस सौ छाछठ है ना, ये टोटल आपका पोस्ट है यहाँ पे जो कि अपडेट किया गया है। कम्युनिकल ब्रेकअप को लेकर भी यहाँ पे अपडेट दिए गए हैं। अब बात होगी दोस्तों eligibility की, तो मैं आपको eligibility यहाँ पे थोड़ा दिखलाना चाहूँगा एज क्राइटेरिया को लेकर। मैंने आपको बोला कि 15 से लेकर 24 साल तक का एज क्राइटेरिया आपका होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान ज़रूर रखेंगे। जो भी छात्र मैट्रिक पास किए हैं और साथ में आईटीआई कर रहे हैं या कर चुके हैं, उनके लिए उनके लिए यहाँ पे अपॉर्चुनिटी बहुत ही अच्छी है। जी हाँ दोस्तों, ये इसके लिए आवेदन आपको करना भी चाहिए। तो एज क्राइटेरिया हो गया, जो अदर कैटेगरी में आते हैं उनको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा as per the government rule. Education qualification की बात करें दोस्तों यहाँ पे तो दसवीं पास तो मांगा गया है, साथ में आपका आईटीआई होना चाहिए। और अगर आप यहाँ पे ट्वेल्थ कर रहे हैं, यानी कि अंडर ट्वेल्थ एग्जामिनेशन सिस्टम में है, with the fifty percent marks aggregate from the government recognise board, तो आप यहाँ पे आवेदन बिल्कुल करेंगे। And the process you have done by the national trade certificate to the notify the trade issues by the NCVT और एससीवीटी। आपके पास सर्टिफिकेशन भी अगर कर रहे हैं साथ में तो इसका जानकारी आपके पास होना चाहिए, यह सर्टिफिकेशन होना चाहिए जब आपकी ज्वाइनिंग होगी। तो दोस्तों इन सभी सेक्टर में आप welder, sheets metal, lineman, wireman, carpenter और पेंटर में आपके पास ये दो है सर्टिफिकेशन होना चाहिए दोस्तों। मेडिकल फिटनेस यानी कि एक्ट 1961 कहता है हमारा अप्रेंटिस का कि आपको फिटिंग यानी कि फिटनेस होना चाहिए मेडिकली, या कोई आपको डिजीज़ नहीं होनी चाहिए। आपके आई ब्लाइंडनेस भी चेक की जाती है यहाँ पे मेनली, तो उस पर भी आपको पास होना पड़ेगा। ओके, रिजर्वेशन की बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पे, तो जो भी कैटेगरी में स्टूडेंट हैं किसी भी स्टेट में आते हैं, लेकिन नेशनल लेवल पे आपका eligibility टेस्ट किया जाएगा कैटेगरी को लेकर। ओके, अगर आप ना, ना स्वतंत्रता सेनानी के नाती पोते हैं तो आपको भी यहाँ पे eligibility का यहाँ पर आरक्षण में फ़ायदा मिलेगा। अब मोड ऑफ सिलेक्शन क्या है यहाँ पे? मोड ऑफ सिलेक्शन है यहाँ पे कि सिलेक्शन जो है आपका कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, आपके मेरिट बेस पे आपका सिलेक्शन लिया जाएगा। दसवीं के मेरिट बेस पे ही आपका चयन किया जाएगा और आईटीआई में आपका क्या स्कोर रहा है आ, उसके आधार पे ही आपका यहाँ पे चयन किया जाएगा।
यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर दिया गया है कि in the case of date of birth are also same, the candidate who pass the matriculation exam earlier shall be the consider first. तो आपको यहाँ पे ध्यान देना होगा दोस्तों, जी हाँ, जो भी छात्र है उनका जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट है उनका डेट ऑफ बर्थ जो है उन्हीं से लिया जाएगा, उसी को कैलकुलेशन करके माना जाएगा। दोस्तों अगर आपने आठवीं पास किया है और क्वालिफिकेशन है आपके पास और आपने आईटीआई किया है तो आप इधर आवेदन बिल्कुल कर सकते हैं। कुछ ऐसे पोस्ट हैं जो कि यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, जैसे कि यहाँ पे बताया गया है कि पैरा नंबर ए के एबव में in the case of two candidate having the same marks, जैसे कि आपका जो चयन का प्रक्रिया है वो बता रहा हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, मतलब आपका सेम मार्क्स आ गया और एक है आठवीं पास और आईटीआई पे कर रखा है और एक दसवीं पास आईटीआई पे कर रखा है, तो प्रेफरेंस यहाँ पे दसवीं पास को दिया जाएगा। और दूसरा चीज़ है पैरा नंबर टू और थ्री में लिखा गया है if the candidate secure 80.58 marks in the matriculation exam and 91.68 marks in ITI, then marks considered by the selection will be half of 80.85 plus 91.68। इसको जोड़कर निकाला जाएगा, जो कि आपका एक नॉर्मलाइजेशन का अपडेट दिया गया है दोस्तों। छियासी दशमलव एक तीन अगर आपका स्कोर आया तो आप यहाँ पे सिलेक्टेड होंगे। तो ये चयन का आधार है, चयन की प्रक्रिया है। अब रही बात फॉर्म का भरने का फीस चार्ज आपसे यहाँ पे इस बार लिया जा रहा है, क्योंकि अप्रेंटिस में कभी फॉर्म का फीस नहीं लिया जाता जनरली, बट यहाँ पे सौ रुपये आपसे चार्ज किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आप सौ रुपये चार्ज करके आवेदन कर सकते हैं। आवेदन कैसे करना है पैरा नंबर इलेवन पे दिया गया है, वैसे मैंने लिंक दे दिया है। चार अक्टूबर से आप उस लिंक पे क्लिक करके आवेदन करेंगे। आवेदन करने से पहले दोस्तों आपके पास फ़ोटो स्कैन होना चाहिए और अपना सिग्नेचर स्कैन भी कर लीजिएगा यहाँ पर, और उसको अपलोड करना होगा। साथ ही साथ आठवीं या दसवीं का मार्कशीट है आपके पास तो उसको भी स्कैन कर लीजिएगा, उसको भी अपलोड जी हाँ यहाँ पे करना होगा। और आपको बता दें कि सर्टिफिकेट प्रूफ लगेगा यहाँ पे फॉर द एज प्रूफ को लेकर, तो दसवीं पास का सर्टिफिकेट या आठवीं पास का सर्टिफिकेट आपको लगेगा। आईटीआई सर्टिफिकेट भी यहाँ पे लगेगा। जी हाँ, specified file size mention in the application form, वहाँ पे आपको दिया रहेगा फॉर्म भरते समय। तो एनसीवीटी या एससीवीटी का फॉर्म फॉर्मेट को पीडीएफ फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लीजिएगा। और कम्युनिटी सर्टिफिकेट को लेकर भी यहाँ पे है कि S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस को लेकर जो सर्टिफिकेट बनता है वो उनके पास भी होना चाहिए, ठीक है। और ये देखिए तीन महीना से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। दोस्तों जो छात्र यहाँ पे कोई दिक्कत है वो होती है आपको फॉर्म भरने में या कुछ भी, तो आप यहाँ पे हेल्प डेस्क नंबर पे हेल्प मी पे क्लिक करके यहाँ पे सब मदद ले सकते हैं। लेकिन चार अक्टूबर के बाद ही इसका फॉर्म भरा जाएगा, तो चार अक्टूबर को ही एक्टिव किया जाएगा। ओके, तो ये सारे डिटेल थे दोस्तों जो कि मैंने अपने चैनल के माध्यम से आपको यहाँ से अपडेट किया है। फिर भी आपका कोई डाउट रह गया है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और दोस्तों पैरा नंबर तेरह में आ, कुछ टर्म्स दिए गए हैं जिसपे कि आपको बताया गया है कि आप इनवैलिड हो सकते हैं अगर आपने छोड़ दिया सिग्नेचर वाला ब्लॉक, थंब इंप्रेशन वाला ब्लॉक या फिर फ़ोटो वाला ब्लॉक या not in the uploading photo, तो आप इन सभी कारणों से ना रिजेक्ट हो सकते हैं। वैसे यहाँ पे टोटल ग्यारह कारण दिए गए हैं, इन सभी ग्यारह कारणों को आप लोग भी ज़रूर देख लीजिएगा। वैसे बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि सर्टिफिकेट कोई अगर नहीं हुआ इसमें से तो आपका यहाँ पे चयन रद्द कर दिया जाएगा। तो ये एक प्रक्रिया है दोस्तों जहाँ से चयन की प्रक्रिया बताया, चयन कैसे रिजेक्ट हो सकता है आपका, फ़ोटो अपलोड होने का प्रक्रिया है और साथ ही साथ आपका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है और साथ ही साथ वैकेंसी के पोस्ट जो भी दिए गए हैं किस कैटेगरी में कितना है, ये सारा डिटेल आपको यहाँ से देखने को मिलता होगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखेंगे अपना और अपने परिवार का।